Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए फिर से एक कैरी की रेसिपी लेकर आई हूँ। पहले भी मैं दो रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ। आज मैं आपके लिए summer drink लेकर आई हूँ, खट्टा मीठा पना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ मैंने पाँच कैरी ली है और इसे मैंने खुले बर्तन में उबालने के लिए रख दिया है। ये मैं कुकर में नहीं उबाल रही हूँ, बस मैं इसके ऊपर प्लेट ढकूँगी। ये पाँच कैरी हैं, लेकिन मैं पना सिर्फ तीन कैरी का बनाऊँगी। यहाँ पर कैरी उबल चुकी है। अब हम इसे छील कर इसका पल्प निकाल लेंगे। इस तरह से सभी कैरी का पल्प निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे। यहाँ मैंने सारा पल्प निकाल लिया है और एक गिलास पानी डाला है। अब इस तरह से आप मसल लें और सारी गुठलियों से उसका पल्प बाहर निकाल दें। यहाँ पल्प निकल चुका है। अब मैं इसे मिक्सी के जार में डालूँगी और आधा मिनट के लिए चलाऊँगी। यहाँ मैंने चला के उसे बर्तन में निकाल लिया है और आधा गिलास पानी और डाला है। अब इसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर डालेंगे और इसके बाद आधा टीस्पून काला नमक डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी यहाँ मैंने तीन टेबलस्पून शक्कर डाली है या चीनी, इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। आप चाहें तो इसमें आइस क्यूब्स भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पना ठंडा हो चुका है, मैं इसे सर्व कर रही हूँ और गार्निशिंग के लिए इस पर डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और कटे हुए पुदीने के पत्ते। तो तैयार हो चुकी है हमारी आज की ये रेसिपी। आप ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी कैसी लगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।